हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मेरा नाम है हर्ष और आप देख रहे हैं Harsh craft zone. Video start करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल वाले बेल आइकन को भी दबा लीजिए।
दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं यूज़ कर रहा हूँ थ्री वोल्ट dc motor का। ये आपको स्टेशनरी या फिर इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट शॉप पर दस रुपये की ईजिली मिल जाएगी। अब हमको चाहिए होगा एक सीजर्स, क्योंकि भाई इसके साइड में दो लॉक्स होते हैं, हमको उसको खोलना है। और हाँ गाइस, अभी तक जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सबसे पहले तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो और उसके बगल में एक बेल का आइकन आएगा, उसको ऑल पर सेट कर देना, जिससे क्या होगा कि जब भी मैं वीडियो डालूंगा तो आपके पास सारी वीडियो सबसे पहले आ जाएगी। तो गाइस अभी हमको इसके अंदर की जो शाफ्ट है इसको निकाल लेना है कुछ इस तरीके से। ठीक है गाइस, देखिए गाइस ये जो शाफ्ट है ये बाहर आ गई है। अब हमको एक प्लायर लेना है, प्लायर ले, लेना है और इसको पकड़ के अच्छे से टाइटली बिल्कुल खींचना है अपने को, जिससे जो इसकी जो ये शाफ्ट होती वाली डंडी होती है भाई वो बाहर आ जाएगी और जो हमारा ये शाफ्ट होती है और आर्मेचर होता है ये बिल्कुल फ्री हो जाएगा। अभी देखिए इसकी जो शाफ्ट है वो बाहर आ गई है। और गाइस अब अपने को यहाँ पर यूज़ करना है एक साइकिल का स्पोक। ये आपको जो साइकिल रिपेयरिंग शॉप होती है उस पर मिल जाएगा, जहाँ पर साइकिल बनती है या फिर साइकिल जहाँ से आप ख़रीदते हो वहाँ पर मिल जाएगा। तो ख़राब वाला ले लेना, वेस्ट आपको दे देगा वो। ठीक है भाई, अभी अपने को लेना है, लेकिन भाई ये थोड़ा सा लूज़ है, घूम रहा है इसके अंदर, तो अपने को उसको टाइट करना है। देखिए गाइस मैं आपको दिखाता हूँ, ये थोड़ा सा लूज़ है और उससे पहले भाई ये बड़ा भी है, तो हम पहले तो इसको काटते हैं। काटने के लिए भाई यहाँ पर प्लायर मतलब प्लास का यूज़ कर रहा हूँ, बड़ी ईजिली काट देगा भाई ये। तो अपने को बस दबा देना है और ये कट जाएगा। मैं आपको दिखाऊंगा काट के, अभी अच्छे से दम लगा के दबाना है इसको और ये कट जाएगा, कुछ इस तरीके का दिखेगा कटने के बाद। अब हमको यहाँ पर यूज़ करना है सेलो टेप का, ये भी आपको स्टेशनरी की शॉप पर इजीली मिल जाएगी। तो अभी हमको यहाँ पर छोटा सा पीस ले लेना है एक सेलो टेप का और जो हमारी शाफ्ट है, जो हमारा साइकिल का स्पोक है, उस पर लगा देना है। कुछ इस तरीके से आपको इसको लगाना है और रोल कर देना है बस, जिससे क्या होगा जो हमारी साइज़ का जो पतली थी पहले वो थोड़ी सी मोटी हो जाएगी, उस पर टेप लग जाएगी, तो भाई जो थोड़ी सी विड्थ है वो बढ़ जाएगी। तो अब हमको जो हमारी शाफ्ट है उसको इसके अंदर डालना है और चेक करना है जो हमारी मोटर का विड्थ है, साइज़ है, वो बिल्कुल ठीक है शाफ्ट का। हाँ भाई बिल्कुल परफेक्ट है। तो अपने को उसको इसके अंदर डाल देना है।
कुछ इस तरीके से भाई मैंने टेबल पे रखकर इसको प्रेस कर दिया है, जिससे ये अंदर चला जाएगा बिल्कुल। और हाँ गाइस प्लीज़ भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, जिस जिसने अभी तक नहीं करा है। मैं काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन भाई सब्सक्राइब आप करते नहीं हो, वीडियो को पूरा देख के चले जाते हो। अभी सब्सक्राइब कर दो वरना आप भूल जाओगे। मैं तीन तक गिनती करूँगा भाई, जैसे ही एक बोलूँगा सारे सब्सक्राइब कर देना, ठीक है? Three two one subscribe. I hope आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा, तो कर दिया हो तो भाई दिल से शुक्रिया। अभी अपने को गाइस यहाँ पर चाहिए होगी एक पीवीसी पाइप की शीट। अब ये कैसे बनती है मैं आपको दिखाता हूँ, बाकी काफ़ी बारी मैं दिखा चुका हूँ, कोई बात नहीं भाई एक और बार दिखा देता हूँ। हमको सबसे पहले शीट बनाने के लिए यहाँ पर पीवीसी पाइप चाहिए होगा। ये आपको बिजली फिटिंग या फिर हार्डवेयर की शॉप पर मिल जाएगी। इसको बिजली फिटिंग की पाइप बोलते हैं भाई। इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप पे बड़ी ही इजीली मिल जाएगी आपको। बीस रुपये में दस फिट मिलेगी, यानी दो रुपये फिट। अभी बिल्कुल काट देंगे हम इसको। अभी अपने को गैस स्टोव अपना चालू करना है। और भाई थोड़ी सी सावधानी बरतना जब ये करो तो भाई मैं बोलूँगा अगर आप बच्चे हो तो भाई किसी बड़े को साथ में रखना जब ये काम करोगे आप तो ठीक है भाई। जैसे हम इसको हीट करेंगे थोड़ा भाई ये बिल्कुल ढीला हो जाएगा। तो अभी हमको इसके ऊपर कोई भी भारी चीज़ रखनी है। यहाँ पर मैं टाइल होती है, पत्थर होता है, उसको रख रहा हूँ और उसको प्रेस कर देता हूँ। जैसे ही प्रेस करेंगे दो तीन मिनट बाद ये ठंडा होने के बाद बिल्कुल फ्लैट की फ्लैट हो जाएगा और शीट बन जाएगी। और भाई जब शीट बन जाएगी तो हमको यहाँ पर स्केल चाहिए, स्केल को रखना है और इसकी चार स्ट्रिप बना देनी है। जैसे मैं बना रहा हूँ बिल्कुल सेम आप वैसे ही बनाना अगर आप डुअल शाफ्ट dc motor बना रहे हो तो। बाकी अगर आप ये वाली पाइप का यूज़ नहीं करना चाहते तो भाई मत करना, आप वैसे ही जो हमारी डुअल शाफ्ट मोटर है वो बन जाएगी। आप देखते रहिए वीडियो को कैसे बनेगी एंड तक, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। और हाँ गाइज़ अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना भाई अपने दोस्तों के पास, ताकि वो भी भाई ऐसी वीडियो बना पाए। तो ठीक है भाई, अपने को यहाँ पर फटाफट से जितनी भी चारों जितने भी पीस आएंगे हमको यहाँ पर ड्रॉ कर लेने हैं। चारों वॉल बनानी है हमको इसके लिए, जिसके अंदर हम हमारी मोटर है उसको बंद करेंगे। अब हमको इसको काटना है। काटने के लिए यहाँ पर सीजर का यूज़ कर रहा हूँ भाई, काफ़ी पतली होती है ये और बड़ी ही ईजीली कट जाती है सीजर से। ये नहीं कि भाई पतली है तो टूट जाएगी, लेकिन भाई मजबूत भी होती है ये। ठीक है भाई, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है ये। तो भाई मैं तो भाई रिकमेंड करूँगा आप इसी को यूज़ करो। बाकी अगर आपके पास एमडीएफ बोर्ड है तो भाई उसको भी आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर इसकी चार स्ट्रिप बन गई है। अब गाइस हमको यहाँ पर सुपर ग्लू लेना है। सुपर ग्लू एल्फी, आप स्टेशनरी की शॉप पर जाकर बोलिए भैया एल्फी दे दो, या फिर इसको इंस्टेंट ग्लू भी बोलते हैं भाई कुछ लोग। तो आपको बड़ी फेविक्विक सुपर ग्लू भाई बहुत सारे नाम है इसका, तो आपको वो दे देंगे बीस रुपये में, बीस से तीस रुपये में आपको मिल जाएगी। ठीक है गाइस, ये भाई बिल्कुल ईजीली चिपकाता है और काम भी बहुत बढ़िया करता है, बड़ी ही जल्दी चिपका देता है। यानी दो से तीन सेकंड के अंदर जो हमारा कोई भी चीज़ होती है, प्लास्टिक वगैरह होता है, वो चिपका देता है, बहुत अच्छे तरीके से चिपकाता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप ग्लू गन का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर एल्डिहाइड होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब गाइस हमको यहाँ पर जो हमारी मोटर की बॉडी है उसको वापसी बंद करना है, जैसे हमने खोला था इसको कुछ इस तरीके से हमको इसको इसके अंदर डाल देना है। और जो अभी हमारा पीछे का हेड का पोर्शन है उसको भी इसके अंदर लगा के बिल्कुल अच्छे तरीके से बंद करना है। अभी हम इसको बंद कैसे करेंगे, बंद करने के लिए हमको यहाँ पर प्लायर लेना है और इसको इसके ऊपर रख के बिल्कुल दबा देना है, जैसे मैंने किया। ठीक है गाइस, अभी ये बिल्कुल परफेक्ट है, वर्क कर रही है। अभी हमको जो हमारी डब्बी बनाई है हमने उसको इसके अंदर रखना है। अब भाई लोग पूछेंगे कि हम इसके अंदर क्यों रख रहे हैं इसको। भाई हम इसलिए रख रहे हैं ताकि हम इस मोटर को किसी चीज़ पर चिपकाएंगे या फिर गाड़ी वाड़ी में लगाएंगे तो जो हमारी शाफ्ट है, मोटर है, उसके अंदर फेविक्विक वगैरह ना जाए। और भाई इसको लगाने से सेफ्टी भी बन जाएगी मोटर की और बढ़िया भी लगेगी। ऐसा लगेगा कि भाई हमने घर पर कोई बढ़िया सी चीज़ बनाई है। तो अभी मैं इसको चिपका रहा हूँ इसके अंदर और यहाँ पर मैंने सोल्डरिंग भी कर दी है, वायर चिपका दी है, जिससे ये परमानेंट काम हो जाएगा। और यहाँ पर वॉल में एक छेद करके भाई वायर्स को निकाल दिया है। अब भाई जो हमारा प्रोडक्ट है बिल्कुल अच्छा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि हमने बाहर से प्रोडक्ट मंगाया हो। और अभी हमको ये वाली आखिरी वाली वॉल है इसको भी बंद कर देना है बॉक्स के अंदर। और जो इस बॉक्स है इसको ऊपर भी सुपर ग्लू लगा के भैया इसको भी अच्छे से चिपका देना अपने को। बाकी आगे वीडियो में मैं टेस्ट करके तो दिखाऊंगा आपको कि जो हमारी मोटर है वो कितना बढ़िया तरीके से काम कर रही है और बहुत ही अच्छा काम कर रही है। भाई मैं आपको दिखाऊंगा टेस्ट करके, ऐसी बात नहीं है कि मैं आपको टेस्ट करके नहीं दिखाऊंगा। तो अपने को वहाँ यहाँ पर वॉल को फिक्स कर देना है और इसको चिपका देना है। और गाइज़ यहाँ पर मैं आगे पीछे भी चिपकाऊंगा होल करके, बिल्कुल पैक कर दूंगा। मैं आपको इसको टेस्ट करके दिखाता हूँ। और गाइज़ अब आवाज़ आप खुद ही सुनना। यहाँ पर टेस्ट करने के लिए मैं पावर सप्लायर का यूज़ कर रहा हूँ, जो फाइव वोल्ट का चार्जर एडॉप्टर होता है उसका, और डाटा केबल का यूज़ कर रहा हूँ। उसको काटा है मैंने। अब मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ, आप खुद ही सुनना। देख रहे हो गाइस कितनी तेज़ आवाज़ है भाई इसकी। और ओके गाइस, I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। और भाई अब आप ये वीडियो देखो, इसकी आवाज़ सुनो, रिजल्ट आपके सामने है।